असलाम अलेकों मेरे नाम डॉक्टर शाजली मन्जूर है और में चैस्पेशलिस्ट हूँ और कोवड-19 एक्सपर्ट भी हूँ ये जएकन्ड वेट पहले से जाधा तेज है और इसकी शिदत भी जाधा है और जो है किसम की इसमें जो लोग बिमार हो रे हैं वो अब हर तबके के बंदा बिमार हो रहा है पहले ये देखा गया था कि ये लोग जादा तर जो हैं वो बुड़े लोगों में ये जिन में मल्टिपल मेडिकल प्रॉब्लम सी, शुगर, बेड़ प्रेशर, हार्ट की डिजीज थी उन में ये जादा हो रहा था लेकिन अब हम देख रहे हैं कि नौजवानों में जादा ह हो रहे हैं लेकिन वो रिकवर जादा हो रहे हैं और जो मरीज इसमें आ रहे हमारे पास अब थोड़ा लंबा टाइम ले रहे हैं और इसकी शिदत में अजाफ है और जो दुआएं हम पहले दे रहे थे उसको असर करने में अब टाइम लग रहे हैं और वे बहुत जादा है उसी तरह लोग बहुत जादा हमारे पास आ रहे है इसके बचने का तरीका तो वही था कि हम जो है अपनी सेफटी प्रिकॉशन्स करते हैं सोशल डिस्टिंसिंग करते हैं और जो हकूमत कह रही थी कि आप SLPs फॉलो करें वो हमें करना चाहिए था इस तरह से है कि जब कोई बंदा खांसी करता है और चींक मारता है या जोर से बात करता है तो हवा में थोड़ी देल के लिए वाइरस जो है ना मुलिक हो जाता है चार छे घेंटे तो अगर आपका कांटेक्ट उस मरीज से हो रहा है तो जहरी बात है आप उसको इनहेल कर सकते और इससे ये वाइरस जो है किसी भी फर्द में COVID-19 के जो लामात है वो कर सकता है तो ये इनताही घलत बात है कि परसन टू परसन नहीं पहलता ये डवली एचो ने भी कह चुक है बार बार सब लोग कह रहे हैं और डॉक्टर्स भी कह रहे है तो इस पर ही आप मेरे खाल से जादा तबज़ा ना दें, मास्क इसमें पैनना होगा, हाथ और जिस हम सैनिटाइजर यूज़ करते हैं या हाथ धोते हैं वह में करना पड़ेगा, इंतहाई ये जो है हसास किसम की चीज़ है और ये सैंसिटिव नेचर है क्योंकि बिमारी बहुत शदीद हो सकती है, खतरना को करुड़ेख कई आइजयर देखें ये जो करोना वाइरस है, ये अब टेस्टों में काम आ रहे हैं, पहले बहु जो टेस्ट होते थे उसमें साट फीसद चांस था कि ये करोना डिटेक्ट हो, 40 फीसद नहीं था, ब जब्यक्रेखने में आ आ रहे ही कि ये अब उन जो उन जो टेस्टिंग फिसिलिटीज को हमारे हैं गोल्ड स्टेंडर हम कहते हैं वो बेसिकली COVID-19 PCR है और उसमें हम यह देख रहे हैं कि मरीज जो हैं वो आते COVID-19 के सिम्टम से हैं, उनके अलामात वही होते हैं, उनके एक्स्ट्रेम फाइंडिंग वही होती है, उनका CT स्कैन वह आता, तो यह एक अलार्मिंग बात है, इसमें दो वजोहात हो सकती हैं, एक तो यह है कि यह वाइरस जो है, वो म्यूटेट कर गया है और उसे अपनी शकल चेंज कर लिए, जो कि वाइरस इस चीज में खासियत रखते हैं, और दूसरा यह है कि अब यह सेंसिटिव नही रह उन टेस्टों को, दूसरी यह बात हो सकती है कि शायद देर से पता चलता हो, हमारे पस बहुत से मरीज़ हैं जिनको दो दो तीन तीन हफ़ते हम ट्रीट करते हैं, तीन हफ़तों के बाद जाके यह वाइरस जो है, उस स्वाब में यह उस में जो पीसी आर है, उनका पॉजि में काफी जादा जो है ना कहना चाहिए कि आगई है, आगई ही आगई है, और जैसे मरीज के अलामाद शुरू होते हैं, वो डॉक्टरों के पास जाते हैं, नजदी की डॉक्टर या हॉस्पिटल, तो उस से यह होता है कि हमें मरीज फॉरण आ जाता है, चाहे वो कि हम टेस्टों पे ना जाएं, अलामात पे जाएं, जैसी को अलामात इस तरह की हों, जिसमें नजला जुकाम, खांसी, और सांस का फूलना, बुहार तेज होना, इसके लिए हम फॉरण अपने डॉक्टर से रजू करें, और उन से दवाई लें, और अपने साथ वालों से अगर आपको सिम्टम्स हैं, तो अपने आपको कारिंटीन करें, जब तक आपका टेस्ट करें, अगर ये पहली वेव से ज्यादा खतरनाक है, और ये हमें पता था, ये प्रेडिक्शन भी थी, तो बेसिकली इस से बचाओ के तो वही तरीके हैं, जो डॉक्टर्स कह रहे है कि से बचने का एकी तरीका है, और हम बेसिनेशन जो भुलकर हेल्टे-उक्पर्ट्स कहते ही, ये वेक्सिनेशन जो है बेसिकली आपकी मैस्क है, और आप गलवस पहनते हैं, सैनिटाइजर यूज़ करते हैं, सोचल डिस्टेंसिंग है, फिसिकल डिस्टेंसिंग है, और क् कोई इलाज अभी तक दरियाफ्त नी हो इसकी कोई प्रिवेंशन नी है इसकी जो वेक्सीन्स हैं वो कहतो रहे हैं कि वो आ गई हैं लेकिन उसमें बहुत सारी टेक्निकल पेचीदिया इस टाइम पे मौजूद हैं और उसको भी अगले साल लगेगा फिर किन लोगों को वो ल होना और स्मार्ट लॉक्डाउन जो था इसमें किया गया और फिर एक टाइम ऐसा भी आया के पूरे मुल्क में जो है वो जगह जगों पे कंप्लीट लॉक्डाउन भी यह अभी तो यह सिच्वेशन नहीं है लेकिन जिससे यह वेफ तेजी से जा रही है मुझे लगता है हकुमत इसमें कहीं कहीं जगों पे कंप्लीट लॉक्डाउन कर सकती है वो उनके पस डेटा आता है स्टेटिस्टिस्टिक्स आते हैं और वो उसको डे बाइडे मॉनिटर एन्सयों brassio andokoes और एनडीय में कर रही होती है तो वो तो हकुमत पाकिस्तान का का मैं हम लोगं का का झाल